Hi winners, I hope you are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, bull run कहीं ना कहीं पर स्टार्ट हो चुका है। bitcoin का ईटीएफ अप्रूव हो चुका है, bitcoin हॉल्विंग हो चुकी है और bitcoin अगर आप mining साइड से देखें तो कहीं ना कहीं पर करेक्शन साइड पर भी डे बाय डे अब ग्रो कर रहा है। अब इथेरियम का ईटीएफ भी अप्रूव हो चुका है, यानी कि crypto मार्केट की दो बड़ी डिजिटल असेट्स फाइनली अब वर्ल्ड वाइड एक सुपर्ब लेवल की नॉर्मल ट्रेडिंग के लिए बिल्कुल अप्रूव की जा चुकी है। और कहीं ना कहीं पर cryptocurrency मार्केट में थर्ड मोस्ट प्रोमिनेंट रूमर भी आ चुका है, वो है दोस्तों solana का ईटीएफ अप्रूव होना। It means कहीं ना कहीं पर crypto मार्केट बिल्कुल प्रॉपर रेगुलेशन की तरफ, ईटीएफ की तरफ और कहीं ना कहीं जो bull run के हम लोग वेट कर रहे हैं वो bull run बहुत बड़ा होने की तरफ स्टार्ट हो चुका है। लेकिन उसके बावजूद भी कुछ ऐसे प्रोजेक्ट है जो हो बहुत पुराने गए हैं, जिनके पास कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अभी तक उन्होंने प्रॉपर तरीके से ग्रो करना स्टार्ट नहीं किया। लेकिन पिछले कुछ दिनों में जो नया इनोवेशंस हुए, जो नई लेयर 2 आई या लेयर 1 ब्लॉकचेन के अंदर जो नए प्रोजेक्ट आए जिनके बैकएंड में कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग थी, उन्होंने कहीं ना कहीं पर टेक ओवर कर लिया बहुत अलग-अलग तरीके के रेवोल्यूशंस को लेकर। स्पेशली अगर मैं meme coins की बात करूं तो meme coins के अंदर जहां पर हम लोग टॉप में हमेशा Doge coin, Shiba Inu, Floki Inu की बात करते थे या Baby Doge coin की बात करते थे, आज वो सारी बातें बदल चुकी हैं, आज वो सारा कल्चर बदल चुका है, आज वो सारे प्रोजेक्ट बदल चुके हैं। Right now we are talking about Solana meme coins, right now we are talking about base meme coins, right now we are talking about other layer 2 projects जिनके meme coins अब टॉप के 20 के लिस्ट में आ चुके हैं। But rest of meme coin का क्या, जिनके पास स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है, स्ट्रॉन्ग बिलीफ सिस्टम है और स्ट्रॉन्ग एआई बेस और you can say दूसरी टाइप की भी यूटिलिटीज हैं। चलिए आज इस वीडियो में कुछ ऐसे प्रोजेक्ट पे बात करते हैं जो डे बाय डे ग्रो तो हो रहे हैं लेकिन अभी अपना एक bull run के हिसाब से पोटेंशियल नहीं बना पा रहे, बट आने वाले एक साल के अंदर वो प्रोजेक्ट हमें किस लेवल पर ग्रो करके दे सकते हैं उसके बारे में पूरी बात करते हैं। देखिए विनर्स, ये है meme coins की कैटेगरी। अब meme coins की कैटेगरी में Bonk और बोम, ये दो ऐसे प्रोजेक्ट बने solana बेस जिन्होंने कंप्लीटली meme coins की जो मार्केट है उसको टेक ओवर कर लिया। डॉज विफ एट विफ Bonk का टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट। आज की डेट में अगर मैं top meme coins की बात करूं तो top meme coins में Floki, Doge wif, Pepe, Shiba Inu और डॉज कॉइन। shiba inu, पेपे और फ्लोकी ये तीनों है इथेरियम बेस। डॉज कॉइन अपना खुद का प्रूफ ऑफ वर्क और अगर हम डॉज विफ एट की बात करें तो वो भी solana बेस्ड। अब यहां पर ये तो ग्रो होते हुए साफ हमें दिखाई दे रहे हैं, कहीं ना कहीं पर फ्लोकी जिस हिसाब से अपने ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ रहा है तो नया एक मतलब इंप्रूवमेंट जो है वो फ्लोकी गेमिंग इनोवेशन में दिखाई दे रही है। और कहीं ना कहीं पर जो आपको याद होगा आज से लगभग 6 महीने साल पहले मैंने आप लोगों को Floki inu 2 सेंट के आसपास बताया था। आज आप लोगों को लग रहा होगा कि यस Floki inu बहुत आराम से 1 या 2 सेंट तक का प्रोजेक्ट बन सकता है।
कहीं ना कहीं पर Floki inu जो रिसेंटली अपना डाउ प्रपोजल लेकर आया और Floki inu ने बर्निंग की, उससे Floki inu ने अपने पोटेंशियल को और स्ट्रॉन्ग बना लिया। Bonk डेफिनेटली solana की जैसे जैसे लिक्विडिटी इंप्रूव हो रही है, Bonk के अंदर जो सर्विस प्रोवाइड की जा रही है लिक्विडिटी की, उससे Bonk के अंदर एक बहुत बड़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। अब बॉम एक strong community base meme coin बन चुका है। यहां पर बाइनेंस चेन की बात करो तो बाइनेंस चेन का भी एक meme coin मीम जो है वो भी टॉप मोस्ट की लिस्ट में आ चुका है। और dog go to the moon, यहां पर एक और रून बेस्ड meme coin के अंदर भी काफी बड़ा इंपैक्ट देखने को मिला है। और फिर से म्यू solana बेस एक और इनोवेशन। बट यहीं पर टॉप कैटेगरी में जो Brett कॉइन है, जो फाइनली अब Baby Doge coin को भी ओवरटेक कर चुका है, वो हम लोगों को देखना बहुत जरूरी है। Brett बेस बेस है और रिसेंटली आप लोगों ने crypto मार्केट में Turbo टोकन अगर नहीं देखा है तो मेरे हिसाब से आपको जरूर देखना चाहिए। लास्ट सेवन डेज में मोर देन 600% का ग्रोथ ऑलरेडी Turbo में आ चुका है और पिछले लगभग 25 या 30 दिनों से मैं आप लोगों के साथ Turbo जो टोकन है वो लगातार Twitter हैंडल पर शेयर भी कर रहा हूं। यहां पर दूसरी जो बात करें mog coin, ये भी कहीं ना कहीं पर बेस चेन बेस्ड है। इसी कैटेगरी में टॉप मोस्ट में degen, मतलब कि टॉप के तीन बेस चेन के प्रोजेक्ट Brett, degen और मोग, ये भी टॉप लिस्ट में आ चुके हैं। और यहां पर solana की शुरुआत अगर आप देखें तो solana का Bonk, बोम और यहां पर हम बात करें विफ, कहीं ना कहीं पर टॉप मोस्ट चॉइस में है। बट जो प्रोजेक्ट ने अभी तक एक पोटेंशियल अपना नहीं दिखाया है वो है दोस्तों Baby Doge coin. आज की डेट में Ethereum smart contract base, even Binance based smart contract और कहीं ना कहीं पर Baby Doge coin आपको बहुत जल्दी solana कॉन्ट्रैक्ट बेस भी दिखने वाला है। It means baby doge coin cross chain utility भी एड ऑन कर रहा है अपने इकोसिस्टम के अंदर। पहला तो ये हिंट है दोस्तों कि Baby Doge coin easily हम लोगों को 20 से 30x की ग्रोथ बिल्कुल देगा, क्योंकि अब जो क्रॉस चेन का फीचर Baby Doge coin के लिए आ रहा है वो कहीं ना कहीं पर इसकी यूटिलिटीज को और इसकी अडॉप्शंस को और स्ट्रांग बनाएगा। इसके बाद एक प्रोजेक्ट की हम और बात कर लेते हैं जो रिसेंटली 2021-22 से कहीं ना कहीं पर मार्केट में है, लेकिन अभी तक उसके अंदर ग्रोइंग पोटेंशियल नहीं आया दोस्तों, वो है dogelon mars. Dogelon mars को मिस मत कीजिएगा। dogelon mars ऑलरेडी इस टाइम पर 419 रैंक का टोकन है और काफी बड़ी रिटर्न देने के लिए आप लोगों को रेडी होगा। Floki inu इकोसिस्टम का या फिर आप बात करें आर डब्ल्यू एसेट्स बेस का टोकन प्रोजेक्ट 365, ये भी आप लोगों को यहां से इजीली 20 से 30x की ग्रोथ बहुत प्यार से देगा। इससे ज्यादा ग्रोथ भी आपको देखने को मिल सकती है because इस टाइम पर top most category R W A का प्रोजेक्ट और फ्लोकी इकोसिस्टम का एक लगातार बढ़ता हुआ पोटेंशियल जो है वो टोकन एफ आई प्रोजेक्ट है। रिसेंटली अगर आप लोग दाविंसी को फॉलो करते हैं तो आप लोगों ने लेडीज कॉइन के ऊपर भी उनकी एक वीडियो देखी होगी। तभी से लेडीज जो कॉइन है LADYS, इसके अंदर एक बहुत बड़ी हाइप बन चुकी है और कहीं ना कहीं पर टॉप मोस्ट meme coins के सर्कल में ये स्टार्ट आ चुका है। It means ये प्रोजेक्ट के अंदर भी हम लोगों को बहुत अच्छा ग्रोथ मिलने के चांस बनते हैं। और काफी टाइम से जैसे पोंके, myro, degen जैसे प्रोजेक्ट, Brett जैसे प्रोजेक्ट ग्रो हुए हैं। इस स्पीड के अंदर सीओ की उन्होंने अभी अपनी ग्रोइंग पोटेंशियल नहीं दिखाया है। RWA based top most blockchain Avalanche का top most meme coin CO Q easily 30 to 50 x के पोटेंशियल के लिए bull run के लिए बिल्कुल रेडी है दोस्तों। ये वो प्रोजेक्ट है जहां पर आप अपनी इन्वेस्टमेंट को बहुत सेफ तरीके से लगा सकते हो। बट यस, आपको ना इस तरीके का ये देखना है कि इन टाइप के प्रोजेक्ट्स को आप बाय करके कहां रखेंगे, डेक्स की हेल्प से बाय करेंगे या किसी भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज की हेल्प से। अल्टीमेटली बेस चेन का Brett, मोग और degen ये हम लोगों को और अच्छा पोटेंशियल और अच्छा रिटर्न देने के लिए बिल्कुल रेडी हो रहे हैं। इथेरियम का प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं पर मल्टी बिलियन मार्केट कैप बनाएगा। Turbo ये भी बहुत जल्दी आपको टॉप फाइव में दिखने के चांस बन रहे हैं। और यहां पर बाइनेंस का मीम टोकन जो है वो भी कहीं ना कहीं पर ओवरटेक करने के लिए बिल्कुल रेडी है। It means दोस्तों आज के दिन में crypto मार्केट के अंदर अगर आप इन सेफेस्ट प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो इजीली आने वाले एक साल के अंदर आप काफी बड़ा रिटर्न बना पाएंगे इस पर्टिकुलर bull run से। बट यस, अगर आप थोड़ा सा डाउन आके लो कैप वाले प्रोजेक्ट पर फोकस करते हो तो आपके पास और भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी बनती है, जैसे इस टाइम पर तोशी और AI Doge. कहीं ना कहीं पर तोशी बहुत बड़े लेवल पर ग्रो हो भी चुका है, लेकिन कहीं ना कहीं पर इसका और बहुत बड़ा पोटेंशियल बनता है बेस चेन का top most fourth meme coin. Arb AI, Arbitrum blockchain, मैं आपको काफी टाइम से बोल रहा हूं arbitrum का बहुत बड़ा स्केल अप होने वाला है इस bull run के अंदर, और arbitrum ब्लॉकचेन का AI Doge जो है उसके अंदर भी हम लोगों को एक बहुत बड़ा पोटेंशियल डेफिनेटली देखने को मिलेगा। इधर अगर आप लोग लेयर वन कैटेगरी की बात करो तो एक प्रोजेक्ट जिसने स्टार्टिंग टाइम में बहुत ग्रो किया था लेकिन अभी उसका ग्रोइंग पोटेंशियल हम प्रॉपर तरीके से नहीं देख पा रहे हैं, Snake. Cardano layer one blockchain का top most meme coin Snake आप लोगों को काफी बड़ा रिटर्न देने के लिए डेफिनेटली रेडी है। इसके अलावा baby doge coin का टफ कंपटीशन, या आप बात करें dogelon mars का टफ कंपटीशन kishu inu कहीं ना कहीं पर एक बेहतरीन रिटर्न के लिए रेडी है। यहां हम बात करें shiba inu इकोसिस्टम का डॉज किलर लीश, या फिर आप बात करें shiba inu का शिबा स्वैप प्रोजेक्ट बोम्प, कहीं ना कहीं पर ये दोनों प्रोजेक्ट के अंदर भी काफी अच्छा रिटर्न जो है वो आने वाले टाइम में दिख सकता है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी की बात करें, रिच क्वैक स्टार्टिंग में बहुत बड़ी हाइप बनी थी, रिच क्वैक भी कहीं ना कहीं पर एक ग्रो करने के लिए बिल्कुल रेडी है। और यहां पर कैट ट्रेंड में कैट wif CWIF project भी डे बाय डे ग्रो कर रहा है, आप लास्ट सेवन डेज में देख सकते हैं 67%। एक नई हाइप वोल्टिनो में स्टार्टिंग में बनी, गेम स्टॉप में बनी है, और गेम स्टॉप लास्ट 24 our में 42% इंप्रूव भी हो चुका है। पैप टोकन को फॉलो करता हुआ पैप 2.0 44% लास्ट सेवन डेज में है। इसी लिस्ट में एक और स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट मैं आपको बताने जा रहा हूं जो एक बहुत मेरे हिसाब से अभी भी अर्ली स्टेज में आपको मिल रहा है, चाहे लास्ट सेवन डेज में 100% ग्रो हुआ है दोस्तों, उस प्रोजेक्ट का नाम है duko. और कहीं ना कहीं पर Katana Inu the first YouTube cat, ये भी दो वो प्रोजेक्ट है, या पिटबुल भी एक ऐसा प्रोजेक्ट है बीएनबी चेन बेस जो कहीं ना कहीं पर हम लोगों को इजीली 40, 50, 60 एक्स प्रोजेक्ट जो है वो बिल्कुल क्लियर इंडिकेटर के साथ दिखाई दे रहे हैं। फिर चाहे आप लोग स्टार लिंक की बात करो, यहां पर भी एक नई अपॉर्चुनिटी दिखती है, बीटा इनू में भी एक नई अपॉर्चुनिटी दिखती है। थोड़ा सा आप डाउन आओ, इस टाइम पर अगर आप देखो यूएस कांग्रेसमैन की तरफ से Mong Coin की जब से वीडियो रिलीज हुई है तब से Mong Coin के अंदर एक बहुत बड़ा इनफ मूवमेंट देखने को मिला है, और Mong Coin के अंदर लास्ट सेवन डेज के अंदर 94% परसेंट की रिकवरी जो है बहुत बड़ा बना रही है इस टाइम पर मोंग प्रोजेक्ट को। कहीं ना कहीं पर अगर यूएसए की बहुत बड़ी टॉप सपोर्ट Mong Coin को रहती है तो हो सकता है कि meme coins की कैटेगरी में टॉप 10 या 15 की पोजीशन पर Mong Coin आ जाए। तो बिल्कुल क्लियर इंडिकेटर मैं आपको इस वीडियो की हेल्प से देना चाहता हूं दोस्तों, जो इस टाइम पर भी अर्ली स्टेज के प्रोजेक्ट बने हुए हैं टॉप 1000 के अंदर, जहां पर सबसे पहली चॉइस जो मेरे हिसाब से बनती है वो बनती है दोस्तों मोंग। सेकंड चॉइस जो बनती है वो बनती है दोस्तों स्टारलिंक। तीसरी जो चॉइस बनती है दोस्तों सबसे बेटर कटाना इनू। फोर्थ चॉइस बनती है duko. फिफ्थ इस टाइम पर जीएमई गेमस्टॉप CWIF। एट्थ बनती है दोस्तों kishu inu। नाइन्थ बनती है दोस्तों स्नेक और टेंथ बनती है AI Doge। इस टाइम पर वो प्रोजेक्ट जो इजीली 30x to 70x profit देने के लिए रेडी हैं आने वाले एक साल के अंदर, ये वो प्रोजेक्ट है। हालांकि इनसे ऊपर के जो प्रोजेक्ट है उनमें भी मैंने आप लोगों को dogelon mars और baby doge coin हमेशा अपनी टॉप मोस्ट चॉइस बताया है, बट कहीं ना कहीं पर जो 10 मैंने आपको नीचे वाले प्रोजेक्ट बताए हैं उनकी मार्केट कैप के कंपटीशन में इनकी मार्केट कैप बहुत ज्यादा है। तो जिस हिसाब से मार्केट के अंदर ग्रोइंग पोटेंशियल और bull run का एक इंपैक्ट देखा जा रहा है, उस हिसाब से जो 10 नाम मैंने आप लोगों को अलग से बताए हैं वो 10 नाम आपको इजीली 20x से 40x का रिटर्न देने के लिए रेडी होंगे। सो डोंट लूज होप। ये वाला bull run दोस्तों बहुत बड़ा होने वाला है और इस bull run में डेफिनेटली एक अच्छे प्रोजेक्ट्स पर इन्वेस्ट करके आप भी अपने लिए एक बड़े रिटर्न के लिए तैयार हो जाइए। But please keep it in mind you are in the highly volatile market, so please do your own research before buying, before starting, before investing in crypto market. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.